इस बार सबसे पहले इंटर रिजल्ट जारी होगा। जी हाँ, जैसा कि मैं बताया था कि इंटर रिजल्ट इस बार सबसे पहले जारी होगा और यहाँ पे न्यूज़पेपर में प्रकाशित हो गया है। सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में कि कब आपका इंटर रिजल्ट आ रहा है, होली से पहले या होली के बाद, सारी अपडेट यहाँ पे दे दी गई है। bihar board बहुत स्पीड में कॉपी जांच करता हुआ और मार्क्स भी बहुत अच्छा दे रहा है सभी को, जितना आप बनाए हैं बहुत जबरदस्त मार्क्स मिल रहा है। जैसा मैं बताया था सब कुछ यहाँ पे आ गया है। तो फटाफट वीडियो को लाइक और शेयर कर दे, चैनल पर पहली बार चैनल को सब्सक्राइब कर ले। ये वीडियो आपको दिल खुश कर देगा। रिजल्ट बहुत शानदार आ रहा है। रिजल्ट की तिथि ऑफिशियली यहां पे जारी कर दी गई है कि bihar board किस दिन आपका रिजल्ट जारी होने जा रहा है और सबसे पहले अपडेट आपको abhishek tutorial पे दिया जा रहा है। फटाफट वीडियो को लाइक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और पूरी वीडियो ध्यान से देखिए कि कैसे आपका रिजल्ट तैयार हो रहा है, किस दिन आपको रिजल्ट यहाँ पे मिल जाएगा। जैसा कि देख सकते हैं प्रभात खबर में इसे प्रकाशित कर दिया गया है। पूरी जानकारी यहाँ पे दिए जा रहे हैं कि कैसे आपको रिजल्ट किस दिन जारी किया जाएगा, कैसे चेक करना है, सारी जानकारी यहाँ पे देखते हैं। पहले देखा गया था कि रिजल्ट जो है इतना जल्दी जारी नहीं होता था। यहाँ पे देख सकते हैं कि साफ साफ लिखा गया है कि 24 फरवरी से 5 मार्च तक चलेगा इंटर का मूल्यांकन। यानी देख सकते हैं कि 4 दिन इधर और 5 दिन मार्च में, यानी ठीक है 4 दिन इधर और 5 दिन मार्च में, टोटल 9 दिन में आपका रिजल्ट की कॉपी जो है वो यहाँ पे जांच लेगी bihar board. जैसा कि मैं बताया था कि 9 से 10 दिन में जांच हो जाता है, तो बहुत लोग को लगता था सर ऐसे ही बोल रहे हैं, 9 दिन में कैसे हो सकता है। जी हाँ, अब जो है सॉफ्टवेयर इतना फास्ट हो गया है bihar board का कि आप 9 दिन में bihar board कॉपी जांच कर लेगी, ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव दोनों का। 5 मार्च तक कॉपी जांच समाप्त हो जाएगा। अब देखिए रिजल्ट कब जारी हो रहा है, कितने मार्क्स मिल रहे हैं। जैसा कि मैं बताया था कि स्टेप बाय स्टेप पे आपको गर्दा मार्क्स मिल रहा है, तो यहाँ पे वही अपडेट आपका न्यूज़पेपर में भी जारी किया गया है। देखिए यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, इंटर वार्षिक परीक्षा 2023 की कॉपियों का मूल्यांकन 24 फरवरी से शुरू होगा। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने मूल्यांकन को लेकर निर्देश जारी किया गया है कि कैसे आपका यहाँ पे कॉपी जांच में कितना नंबर मिलेगा। मूल्यांकन 5 मार्च तक चलेगा और इसमें शामिल शिक्षकों को 23 फरवरी को मूल्यांकन केंद्र पर योगदान देना होगा। टॉपर का इंटरव्यू होगा, उसके बाद फाइनल रिजल्ट पे आपकी मोहर लगेगी। फाइनल रिजल्ट उसके बाद यहाँ पे दिया जाएगा। वहाँ पे देखिए क्या कहा गया है कि जो मूल्यांकन केंद्र में मूल्यांकन कार्य में जो शिक्षक लगे हैं, स्टेप वाइज मार्किंग का भी निर्देश दिया गया है। ये लगातार मैं कल की वीडियो में भी बताया था कि आपको स्टेप वाइज मार्किंग जो है मिलेगा, लेकिन बोला गया था सभी स्टूडेंट, कुछ स्टूडेंट ऐसे थे जो बोल रहे थे कि सर जब पूरा नहीं लिखे तो पूरा मार्क्स कैसे मिलेगा। bihar board ने यहाँ पे साफ साफ क्लियर कर दिया है कि मूल्यांकन केंद्र में लगे शिक्षकों को स्टेप वाइज मार्किंग का निर्देश दिया गया है। हालांकि ये मैंने पहले ही बता दिया था आपको वीडियो में, ठीक है। तो आप लोग विश्वास तब करते हैं जब न्यूज़ पेपर में आता है, ठीक है, लेकिन आपको बताया जाता है न्यूज़पेपर से पहले, इसीलिए आपको लगता है कि सर ऐसा कैसा हो सकता है, है ना। चलिए देखिए यहाँ पे क्या कहा गया है।
इंटर और मैट्रिक का रिजल्ट मोबाइल में डाउनलोड करने के लिए आपको प्ले स्टोर में जाना है और bihar board result 2023 search करना है। जैसे ही सर्च करेंगे प्ले स्टोर में जाकर तो आपके सामने बहुत सारा ऐप आ जाएगा। तो यहाँ पे जो आपको रेड कलर का दिख रहा है, इस ऐप पे आपको क्लिक करना है और इसे आपको इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने से पहले आपको वहाँ पे 5 स्टार लगा देना है और यहाँ पे कमेंट सेक्शन में जाकर आपको लिख देना है bihar board result 2023, ठीक है। और सभी दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना है। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दे रखा है, डायरेक्ट आप लिंक पे भी जाके क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद आपको ओपन करना है तो आपको इस तरीके से खुलकर आएगा। टेंथ वाले टेंथ पे क्लिक करेंगे, ट्वेल्थ वाले ट्वेल्थ पे क्लिक करेंगे और यहाँ से आप अपना रिजल्ट चेक रिजल्ट पे क्लिक करके चेक कर पाएंगे। अगर परीक्षार्थी दो अंक दो अंकों का सवाल का जवाब सही दिए होंगे तो उनका अंक काटा नहीं जाएगा, ठीक है। पहले क्या होता था कि सब्जेक्टिव में फुल मार्क्स नहीं मिलता था, लेकिन इस बार आपको फुल मार्क्स दिया जा रहा है। सही उत्तर पर स्टूडेंट को पूरा मार्क्स मिलेगा, यानी दो में दो नंबर मिलेगा, पाँच में पाँच नंबर मिलेगा, कोई कमी यहाँ पे नहीं की जाएगी। सही लिखें तो ऐसा नहीं कि चार नंबर देगा। पहले होता था कि सब्जेक्टिव में फुल मार्क्स नहीं दिया जाता था, सिर्फ ऑब्जेक्टिव में फुल मार्क्स मिले जाता था। लेकिन इस बार bihar board ने सीबीएसई पैटर्न को अपनाते हुए कॉपी जांच यहाँ पे किया है और यहाँ पे इस तरीके से कॉपी जांच 24 फरवरी से आपका शुरू किया जाएगा। 5 मार्च तक कॉपी जांच जो है समाप्त कर ली जाएगी। 100 प्रश्न विकल्प के रूप में मिले थे। यदि परीक्षार्थी 50 प्रश्नों का अधिक का उत्तर देते हैं तो भी उनके प्रथम 50 प्रश्नों का उत्तर का ही मूल्यांकन किया जाएगा। ऑब्जेक्टिव की बात की जा रही है, ऑब्जेक्टिव में 100 प्रश्न का विकल्प था, 100 था और 70 था, लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट करते क्या है, 50 से अधिक प्रश्न का उत्तर देते हैं, लेकिन 50 से अधिक का दे रहे हैं तो आपके प्रथम 50 प्रश्नों का ही मूल्यांकन किया जाएगा, उसके बाद का मूल्यांकन आपका नहीं किया जाएगा। अब यहाँ से ये मत समझ लिया कि शुरू से 50 तक, प्रथम 50, ठीक है, शुरू से 50 काउंट करके आपका नंबर दिया जाएगा, 50 पुर जाएगा, उसके बाद काउंट नहीं किया जाएगा, 50 तक का ही काउंट किया जाएगा, ठीक है। इस तरीके से आपको ऑब्जेक्टिव में मार्क्स मिलेंगे। 70 में अगर ऑब्जेक्टिव है तो आपको 35 काउंट किया जाएगा और 35 नंबर का ही ऑब्जेक्टिव का मार्क्स मिलेगा। बाकी आप ज़्यादा बना लिए तो ज़्यादा का मार्क्स नहीं मिलेगा, ठीक है। सीसीटीवी कैमरे की नज़र में आपका मूल्यांकन होगा, ठीक है। किसी तरह की कोई वहाँ पे पैरवी नहीं चलेगी। मूल्यांकन में सीसीटीवी लगा हुआ है, किसी तरह की कोई पैरवी नहीं चलेगी। सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम यहाँ पे किए गए हैं। उसके बाद मूल्यांकन के लिए नियुक्ति पत्र भी जारी कर दिया गया है, ठीक है। अगर आप हिंदी मीडियम के हैं तो हिंदी मीडियम की कॉपी जो है हिंदी मीडियम के टीचर जांच करेंगे, इंग्लिश मीडियम की कॉपी जो है इंग्लिश मीडियम के टीचर जांच करेंगे, ठीक है। किस किस कॉपी जो है कौन सा जिला कहाँ गया है उसका मैंने वीडियो पहले ही दे दिया है, ठीक है। नहीं देखे हैं तो देख लीजिएगा जाके, मेरे वीडियो सेक्शन में आपको मिल जाएगा, या Telegram Group का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, टेलीग्राम में जाइए, आपका किस जिले का कॉपी कहाँ गया है वो भी मैंने बता रखा है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे रिजल्ट डेट की जिक्र की गई है, लेकिन यहाँ पे ये समझ लीजिए कि जो भी टीचर्स यहाँ पे लगेंगे सभी टीचर की लिस्ट जो है ऑनलाइन वेबसाइट पे जारी कर दिया गया है। उस सूची के अनुसार ही चयनित विषयवार शिक्षक जो है वो वहाँ पे जाएंगे, यानी कौन सी टीचर जो है कौन सा सब्जेक्ट जांच कर रहे हैं इस बार bihar board ने उनका लिस्ट भी, ठीक है, यहाँ पे वेबसाइट पे जारी कर दिया गया है। वेबसाइट पे आप जाके Bihar board online Bihar dot G O V dot in पे अपलोड किया गया है कि कौन सब्जेक्ट के कौन से टीचर आपकी कॉपी जांच यहाँ पे कर रहे हैं। अब यहाँ पे बात की जाए कि आपका रिजल्ट जो है वो कब जारी होगा, क्योंकि बोला गया है कि 5 मार्च तक चलेगा इंटर का मूल्यांकन और उसके बाद देखिए बीच में आपका होली भी है, ठीक है, तो होली से पहले जो है इम्पॉसिबल है जारी करना, क्योंकि 5 मार्च को आपका कॉपी जांच होगा, उसके बाद जान लीजिए कि बीच में होली की छुट्टी हो जाएगी, होली के बाद जो है वो आपका टॉपर वेरिफिकेशन होगा, होली के बाद क्या होगा, टॉपर का वेरिफिकेशन होगा। टॉपर वेरिफिकेशन में भी आपके 3 से 4 दिन का समय लग जाता है। उसके बाद मार्क्स का भी आकलन किया जाता है कि सभी का कैलकुलेटिंग किया जाता है, सभी कैलकुलेट किया जाता है, कैलकुलेट करके देखा जाता है सभी का मार्क्स जो है वो सही आ रहा है या नहीं आ रहा है। उस तरीके से यहाँ पे आपके कुछ समय लगेंगे। हालांकि bihar board ने यहाँ पे अनुमानित डेट बताया है कि इंटर का रिजल्ट जो है 20 मार्च तक जारी किया जा सकता है, ये डेट आपको यहाँ पे बताया गया है, ठीक है। और उसके बाद जो है मैट्रिक का मूल्यांकन भी परीक्षा के तुरंत बाद शुरू करने की तैयारी हो जाएगी, मैट्रिक का मूल्यांकन भी शुरू हो जाएगा। तो 20 मार्च तक आपका इंटर का रिजल्ट के बारे में बोला गया है, लेकिन जान लीजिए कि पिछले साल 17 मार्च तक इंटर का रिजल्ट जारी हो गया था, तो इस बार भी 20 मार्च से पहले रिजल्ट जारी करेगी, ठीक है। 20 मार्च से पहले, जब 5 मार्च तक कॉपी जांच समाप्त हो जाएगा, 9 दिन में कॉपी जांच समाप्त हो जाएगा, 3 दिन में आपका टॉपर वेरिफिकेशन चलता है, तो आप सोच सकते हैं 3 दिन टॉपर वेरिफिकेशन चलेगा और उसके बाद 20 मार्च से पहले आपका रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। यानी पिछले साल अगर 17 मार्च को जारी किया गया था तो इस बार भी उम्मीद लगा के रख सकते हैं कि 17 मार्च जारी किया जाएगा, लेकिन यहाँ पे माने तो 20 मार्च तक आपका रिजल्ट 100% bihar board जारी कर देगी। अब आपके पास समय नहीं है, दिल को थाम लीजिए, रिजल्ट आपका आ रहा है, ठीक है, बिल्कुल पॉजिटिव रहिए और जुड़े रहिए इस चैनल से। जो भी अपडेट आएगी, 24 फरवरी से कॉपी जांच शुरू हो रही है, इसके रिगार्डिंग जो भी अपडेट आएगी, पहले दिन कॉपी जांच में कितने मार्क्स मिले, ठीक है, कहाँ कितने कॉपी जांच हुई है, क्या पेंडिंग हुआ है, जो भी खबर आएगी आपको सबसे पहले इस चैनल पे मिलता है और बिल्कुल 100% ऑथेंटिक अपडेट मिलता है, ठीक है। इसके लिए टेंशन फ्री रहे हैं, Telegram Group जरूर से ज्वाइन कर लें और मिलते हैं आपसे नई वीडियो में नई अपडेट के साथ। Thanks for watching this video. Video को शेयर जरूर करें।